हाँ जी, शुरू करते हैं आज का लेक्चर। आज हम पढ़ेंगे वेयर के अंदर IN Operator. ये कंडीशन में यूज़ होता है, देखते हैं क्या है ये वाला। आप अपना MySQL ओपन कीजिए, कमांड प्रॉम्प्ट ओपन कर रहे हैं तो यूज़र नेम पासवर्ड डालिए, डेटाबेस को यूज़ कीजिए। मेरा डेटाबेस का नाम है MySQL, तो यूज़ कमांड यूज़ होगा, कोई दिक्कत नहीं है। चलिए टेबल्स, हमारी एक EMP नाम की टेबल है। मैंने EMP table के ऊपर ये क्वेरी रन करी है कि मैं select EMP ID, name and city from table EMP। तो देखिए अलग-अलग शहर के रहने वाले लोगों का EMP ID, name और सिटी मेरे पास आ चुका है। ठीक है, ये क्वेरी है। अब इस क्वेरी में मैं थोड़ा सा एक कंडीशन लगाना चाहता हूँ वेयर कि मुझे केवल उदयपुर और जोधपुर के रहने वाले लोगों का ही डेटा चाहिए। ठीक है, तो मैं क्या करूँगा, पढ़ रखा है हम लोगों ने, select EMP ID, name, city from EMP where. Where में हमने क्या किया है, सिटी इक्वल टू उदयपुर और कंडीशन लगा के दो कंडीशन ज्वाइन कर ली है, सिटी इक्वल टू उदयपुर और सिटी इक्वल टू जोधपुर। तो इस क्वेरी से क्या होगा, मेरे पास केवल उदयपुर और जोधपुर के लोगों का डेटा आएगा। लेकिन अब कल को कोई बोलता है कि भाई आप अजमेर वाले लोगों का डेटा भी लेके आओ, तो मैं क्या करूँगा, यहाँ पर एक और और लिख दूंगा, और लिखूंगा, साथ में वापस कंडीशन लगा दूंगा सिटी इक्वल टू अजमेर। ठीक है, अब कोई बोलता है नहीं आप जैसलमेर के लोगों का लोगों का डेटा भी लाओ, तो और लगा के जैसलमेर वाली कंडीशन भी मैं अपेंड कर दूंगा। फिर कोई बोलेगा बाड़मेर वालों को लाओ, तो एक और और लग जाएगा। तो ये थोड़ा सा क्वेरी कॉम्प्लिकेटेड होती जाएगी टाइम के साथ, अगर ज़्यादा कंडीशंस ज्वाइन करनी है तो। जैसे कि अगर मुझे कोई बोलता है कि आप दस अलग-अलग सिटीज़ का नाम दे दिया, इनके लोगों का डेटा लाओ, तो दस कंडीशंस मुझे और के साथ ज्वाइन करनी पड़ेगी, तो क्वेरी काफ़ी लंबी हो जाएगी, कॉम्प्लिकेटेड हो जाएगी, एरर होने के चांसेस, स्पेशली सिंटैक्स एरर के चांसेस बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं। सिंटैक्स एरर मतलब कहीं पर भी इक्वल टू छूट गया, ब्रैकेट रॉन्ग लग गया, ये कोड्स का निशान है ये छूट गया, इस टाइप की एरर आ सकती है। तो इसका क्या इलाज है? तो मेरे को यहाँ पे क्या चाहिए, उदयपुर और जोधपुर वाले लोगों का डेटा चाहिए, सिटी की वैल्यू जहाँ पर उदयपुर हो या जोधपुर हो। ठीक है, इसको मैं दूसरे तरीके से भी लिख सकता हूँ अब यूजिंग इन। देखो क्या किया अपन ने, ऊपर की क्वेरी तो वही है सेम, वेयर सिटी यानी कॉलम का नाम, सिटी इन करके आप वैल्यूज लिख दीजिए। अब ये इन क्या करेगा, ये चेक, ये डेटा लेके आएगा, कौन सा डेटा, जहां पर कि सिटी नाम के कॉलम की वैल्यू उदयपुर, जोधपुर, जो भी इस इन के साथ ब्रैकेट में दिया हुआ है, इस ब्रैकेट में दी गई वैल्यूज़ को मैच करेगी सिटी वैल्यू, तभी ये डेटा आएगा। तो मैंने और को हम लोगों ने हटा दिया, और की जगह हम क्या यूज़ कर सकते हैं, इन। बहुत इजी है, बेसिकली आसान है क्वेरी, सिटी इन उदयपुर हो चाहे जोधपुर हो, ठीक है। तो इसका सिंटैक्स अगर मैं देखूं क्वेरी का तो क्या हो गया, सेलेक्ट कॉलम का नाम लिखिए, चाहे आप स्टार भी लिख सकते हैं अगर सारे कॉलम चाहिए तो, फ्रॉम टेबल का नेम, वेयर कॉलम का नाम, in values, value one, value two, value three, बढ़ते जाओ, जितनी वैल्यूज है सारी यहाँ पर लिख दो, तो इस कॉलम के नाम को मैच करेगा इन वैल्यूज़ के अंदर, ठीक है। अब अगर इन होता है तो इसका अपोजिट भी होगा नॉट इन। अपोजिट क्या होता है, नॉट इन. नॉट इन का मतलब है अब यहाँ पर इस क्वेरी से मुझे क्या आउटपुट मिलेगा, वो सारी वैल्यूज़ आएगी जहाँ पर सिटी की वैल्यू उदयपुर और जोधपुर नहीं है, यानी कि एक्सेप्ट उदयपुर और जोधपुर सारी वैल्यूज़ आ जाएगी। उदयपुर और जोधपुर को छोड़कर सारी वैल्यूज़ आ जाएगी, क्योंकि मैंने क्या लगा दिया है, नॉट लगा दिया, तो नॉट इन यूज़ करते हैं, ठीक है। अब आपके क्वेश्चन के साथ है एग्जाम में, क्वेरी वो लिख के देगा ऐसी, ये क्वेरी उसने लिख के दी। अब बोलता है write this query without using in, without using in इस क्वेरी को लिखो, तो इसका आंसर क्या होगा, ये। अगर मुझे इन यूज़ नहीं करना, इसका मतलब और यूज़ करना, मुझे ये लिखनी पड़ेगी क्वेरी, ये उसका आंसर हो गया। या कई बार इसका उल्टा पूछ लेता है, वो इस तरीके की क्वेरी लिख के देता है और के साथ, और बोलता है write this query using in, in use करते हुए इस क्वेरी को लिखो, तो मुझे इस क्वेरी को इन में कन्वर्ट करना पड़ेगा, ठीक है। सिंपल है, कंडीशन इक्वल टू लगाना है। तो अब ये चैप्टर तो ख़त्म है। मैं आपको एक क्वेश्चन देता हूँ छोटा सा, कि जो नॉट इन वाली क्वेरी थी हमने देखी अभी, उसको फिर से आप लिखिए यूजिंग और। कौन सी नॉट इन वाली क्वेरी, ये वीडियो को पॉज करिए, इस क्वेरी को लिख लीजिए। इस क्वेरी को कन्वर्ट करना है विदाउट यूजिंग नॉट इन, यानी आपको और यूज़ करके इस क्वेरी को कन्वर्ट करना है। कमेंट बॉक्स में इसका आंसर लिखिए क्वेरी का, देखते हैं। तो क्वेश्चन क्या हो गया है, fetch E M P I D, name, city of all employees from all cities except Udaipur and Jodhpur. Udaipur और जोधपुर को छोड़ के सभी शहरों के एम्प्लॉय का E M P I D, name और सिटी लेके आइए। तो क्वेश्चन होप आपको समझ में आ गया होगा। कमेंट बॉक्स में आंसर लिखिए। आज के लिए इतना ही, फिर मिलेंगे अगली क्लास में। बाय।